बारिश आते ही चारों तरफ जहाँ प्लांट खुशियों से झूमने लगते हैं सारे प्लांट और बहुत ही तेज़ी से ग्रो करने लगते हैं, यानी कि आप सोच लीजिए डबल तेज़ी से ग्रो करते हैं। वहीं कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं जिन्हें बिल्कुल भी बारिश का पानी पसंद नहीं होता या वो बारिश के पानी को बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं और खड़े खड़े गलने लगते हैं। तो आज का जो मेरा वीडियो है फ्रेंड, वो ऐसे ही प्लांट्स के बारे में है, तो बने रहेगा वीडियो में। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं आशा, आपका स्वागत है Asha ki gardening में। मेरी खुशियों की बगिया में, मेरी खुशियों की बगिया से सबसे पहला जो प्लांट है वो है ये क्लांचो का प्लांट। और क्लांचो एक ऐसा प्लांट है जिसको अगर आप बारिश में रखेंगे तो ये बिल्कुल बहुत सारे पानी से जो है ख़राब हो जाएगा। और ये देखिए, मैंने थोड़ा सा दो तीन दिन जब बारिश आई तो उसको छोड़ दिया था और इस बारिश में देखिए मेरी पत्तियाँ देखिए कैसे सड़ सड़ करके ख़राब हो गई है। और प्लांट देखिए लगभग ये ख़त्म हो चुका है, क्योंकि मैं इससे ये सड़ी हुई पत्तियाँ हटाती रहती हूँ। लेकिन अब मुझे जो है मेरे को कहीं ऐसी जगह पे इसको रखूँगी जहाँ पर इस पर बारिश का पानी ना गिरे। तो आपको ध्यान रखना है कि क्लांचो जो है बहुत ही नाजुक प्लांट, बहुत ही हार्डी प्लांट है वैसे तो ये, लेकिन रेन के टाइम पर जो ये बहुत नाजुक सा बन जाता है और बिल्कुल जो इसकी पत्तियाँ कब सारे प्लांट से पत्तियाँ खुद ब खुद झड़ने लगेंगी आपको पता भी नहीं चलेगा। इसलिए ज़रूर से जो है इसको सेव करें और ऐसी जगह पे रखें जहाँ बारिश कम आती हो। नेक्स्ट है विनका। तो विनका देखिए फ्रेंड कितना खूबसूरत मेरा प्लांट लग रहा है, लेकिन आप ये देख रहे हैं इस तरीके से इसकी टहनियाँ हो जाती हैं। और कल तक जो टहनी बिल्कुल हेल्दी थी जिस पे फ्लावरिंग फ्लावर खिल रहे थे, वो आज देखिए किस तरीके से जो है एकदम से मुरझा करके ख़त्म हो जाती है। खड़े खड़े जो है पूरी टहनी मतलब गल जाती है। और तो इसको भी अगर आप अपने गार्डन में हमेशा चाहते हैं कि मेरे गार्डन में विनका की ब्लूमिंग रहे, तो इसको भी आप ज़रूर जो है किसी ऐसे स्पेस पे सेव कीजिए जहाँ की बारिश बहुत कम आती हो, जहाँ बारिश ना आती हो। और आप दो या तीन दिन में, क्योंकि इस समय मॉइस्ट रहता है फ्रेंड, हवा में भी जो है मॉइस्चर रहता है, तो आपको डेली भी इसे वाटरिंग वाटर देने की ज़रूरत नहीं है। तो आप इसको ऐसे स्पेस पे रखें जहां आप दो दिन में इसको वाटर दें। तो आप देख रहे हैं किस तरीके से जो है मेरी एक पूरी की पूरी टहनियाँ जो है इसकी ख़राब हो जाती हैं। तो अभी तो थोड़ा बारिश कम है फ्रेंड, लेकिन अब मैं इसको जैसे बारिशें ज़्यादा होने लगेंगी तो मैं इसको सेडी थोड़ा सा ऐसे एरिए पे रख दूँगी जहाँ बारिश ना पड़े इस पर। तो ज़रूर से आप अपने विनका को इस तरीके से सेव करें और रखें अपने विनका पे हमेशा पूरे साल भर ब्लूमिंग। बहुत खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है फ्रेंड, ये बहुत सस्ता और बहुत ही सुंदर फ्लावरिंग प्लांट बहुत सारे कलर्स में मिलता है। नेक्स्ट है अडेनियम। तो अडेनियम को भी आपको ऐसी जगह पे रखना है जहाँ बहुत सारा बारिश का पानी ना गिरे और इस पर भी आपको कम से कम दूसरे तीसरे दिन ही वाटर देना है। अडेनियम तो एक ऐसा हार्डी प्लांट है, इस पर अगर आप चार पाँच दिन तक भी इसे वाटर नहीं देते हैं तो भी ये प्लांट सर्वाइव कर जाता है। तो अडेनियम को भी आप ज़रूर सेव करें और ऐसी जगह पे रखें जहाँ पर ये इस पर बारिश का पानी ना पड़े और ये प्लांट ख़राब ना हो आपका। तो ये थे आ, मेरा तीसरे नंबर का प्लांट। ही देखिए मेरे अडेनियम पे बन रहे हैं सीड पॉड। और फर्स्ट टाइम जो है मेरे प्लांट पे सीड पॉट बन रहे हैं तो इंतज़ार है मुझे इससे निकलने वाले सीड्स का और इससे मैं भी बनाऊँगी ढेरों प्लांट्स और फिर मैं सबको करूँगी गिफ्ट। तो आपको भी अगर चाहिए हो फ्रेंड तो आप भी ज़रूर बताइएगा। तो आपके लिए भी मैं रखूँगी कुछ प्लांट्स। और ये जो है मेरा वाइट कलर का जो है मेरा अडेनियम है। आपने मेरी कई वीडियोस में अगर आप मेरे रेगुलर व्यूवर्स हैं तो आपने देखी होगी इसकी ब्लूमिंग। नेक्स्ट जो है ये गजानिया, ये देखिए मेरा एक प्लांट तो बिल्कुल बुरी तरीके से ख़राब हो चुका है। एक्चुअली थोड़ा सा मैं ध्यान नहीं दे पाई इस कॉर्नर में। और ये जो मेरा दूसरा प्लांट है तो इस पर भी देखिए इस तरीके से जो इसकी लीव्स धीरे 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 करके जो है ख़राब होने लगती है और पता ही नहीं चलता कि सारा का सारा प्लांट कब ख़राब हो गया। तो इसको भी मैं ऐसी जगह पे रख दूँगी जहाँ की बारिश का पानी इस पर ना पड़े और ये मेरा प्लांट अच्छे से सर्वाइव कर जाए। और मुझे जो है विंटर में इससे लेनी है ढेर सारी फ्लावरिंग, तो तब तक जो अगर ये प्लांट मेरा बच गया तो इसे डिवाइड करके मैं बना लूँगी इसके ढेरों प्लांट। तो आप भी करें अपने गजानिया को इस प्रकार से सेव और बारिश वाला पानी उस पर बिल्कुल ना पड़ने दें ताकि वो प्लांट जो है आगे चल जाए आपका। और नेक्स्ट जो है गजानिया जो है विंटर और समर समर में भी लगभग ये चली जाता है फ्रेंड। बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है, बहुत सारे कलर्स में ये भी मिलता है, बहुत चीप एंड बेस्ट ये प्लांट भी है। इसकी जो छोटी सैपलिंग्स है वो दस रुपए की और बड़ी खिली हुई सैपलिंग्स इसकी ट्वेंटी रुपीज़ की आराम से मिल जाती है। और बहुत ही खूबसूरती ये हमारे गार्डन को प्रदान करता है। गर्मियों में जब थोड़ा फूलों की कमी सी लगने लगती है तो गजानिया के रंग बिरंग रंगे फ्लावर्स आपके गार्डन में चार चाँद लगा देते हैं। तो ज़रूर से सेव करके रखें अपने गजानिया को अगर आपके पास भी हैं तो। और आगे जो है विंटर्स में आप इजीली इससे ढेरों प्लांट बना सकते हैं। नेक्स्ट है फ्रेंड ये क्रसला ओवेटा, और ये मेरा क्रसला ओवेटा था, देखिए आप ये बारिश में रह गया बाहर और ये देखिए किस तरीके से ये गल गया। बहुत ही हेल्दी प्लांट था फ्रेंड, लेकिन मुझे खुद नहीं समझ में आया कि इसकी इसने मतलब विद इन टू डेज़ में अपनी सारी लीव्स ड्रॉप कर ली। और मेरे को इतना मतलब मुझे ख़राब लगा कि बताओ मेरा इतना हेल्दी प्लांट और उसको क्या हो गया अचानक से। इसको मैंने पूरा जो है इसका पॉट जो है खाली किया और देखा, लेकिन ये पूरी तरीके से जो है इसकी स्टैम्प गल चुकी थी और ये बेकार हो चुका था। फिर भी मैंने इससे छोटी इसकी जो लीव्स बची थी उन लीव्स को मैंने प्लांटर के साइड में रख दिया और ये मेरे इस तरीके से दो प्लांटर थे। और एक्चुअली मुझे तो समझ ही नहीं आया कि इनमें हुआ क्या। और कई बार क्या होता है फ्रेंड, बहुत बड़ा जब गार्डन हो जाता है तो हर प्लांट पे आप डेली ध्यान नहीं दे सकते हैं। और एक्चुअली शायद मैं इस प्लांट पर ध्यान ही नहीं दे पाई, जबकि इसकी लीव्स में कुछ प्रॉब्लम शुरू हुई थी। और एक्चुअली जैसे ही मैंने इसकी लीव्स में हाथ लगाया तो वो सारी की सारी लीव्स ड्रॉप हो और जब वो ड्रॉप हो गई तो फिर इस तरीके से वो प्लांट सारा देखा तो उसकी स्टेम सारी गल चुकी थी। तो ध्यान रखें अपने क्रसला ओवेटा को भी इस समय आप रेन के पानी से ज़रूर बचा करके रखें और आपका प्लांट भी रहेगा, आपका प्लांट रह सक रह जाएगा हमेशा हेल्दी हेल्दी।
और देखिए ये मेरा एक क्रेसुला ओवेटा है, ये मैंने जो है अंदर थोड़ा सा रखा है जहाँ पर बारिश का पानी नहीं गिरता है। तो ये देखिए ये कितना हेल्दी हो रहा है इस समय, है ना। तो इस पर भी अगर कोई ऐसी थोड़ा सा आपको लीव्स ख़राब लगती हैं तो उनको आप रिमूव कर सकते हैं और उनको वहीं पॉट के साइड में रख दीजिए और कुछ दिनों बाद आप देखेंगे तो उसी पर जो एक नया प्लांट उगाया है। तो क्रेसुला ओवेटा की बहुत ईजी इसके प्रोपगेशन भी है, लेकिन बहुत ही टफ इसकी केयर है। कई बार तो ये बहुत ही ईजी टू मेंटेन होता है, लेकिन कई बार ये बिल्कुल छोटी सी गलती से भी जो है ये पूरा हेल्दी सा प्लांट भी ख़त्म हो जाता है। देखिए लीफ पे किस तरीके से रूट्स निकल आई हैं। तो ज़रूर ध्यान रखें अपने क्रेसुला का भी। और नेक्स्ट है स्पाइडर प्लांट। तो स्पाइडर प्लांट भी फ्रेंड जहाँ समर में ये इत, अपने इतने सारे रनर्स निकालता है और बहुत ही ईजी टू प्रोपगेट होता है, वहीं रेन में जो है ये अपनी लीव्स, इसकी लीव्स जो है इस तरीके से पीली होने लगती है और गलने लगती है ज़्यादा पानी से। तो स्पाइडर प्लांट का भी आप थोड़ा ध्यान, वैसे तो ये बहुत हार्डी प्लांट होता है, बट रेन का पानी आपको बिल्कुल चेक करते रहना है इसको बार बार कि कहीं इसके पॉट में रेन का पानी अटक तो नहीं रहा। और कोशिश करें कि अगर ये थोड़ी ऐसी जगह पे आप इसे लगा सको जहाँ रेन का पानी कम आए तो ये प्लांट आपका ख़राब नहीं होगा। और अगर आपको आपके पास ऐसा स्पेस नहीं है तो फिर आपको टाइम टू टाइम जो है इसकी इस तरीके से गली हुई लीव्स को हटाना है, नहीं तो फिर ये सारी फंगस पकड़ लेगा और सारी आपकी हेल्दी लीव्स को भी ख़राब कर देगा। तो स्पाइडर प्लांट का भी इस तरीके से अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपका स्पाइडर प्लांट भी आपके साथ सालों साल चलेगा। अदरवाइज़ अगर आप इसका ध्यान नहीं रखेंगे तो आपको पता भी नहीं चलेगा और रेन में कब ये पूरा का पूरा प्लांट आपका ख़त्म हो गया। तो ज़रूर से इन महत्वपूर्ण टिप्स को फॉलो कीजिए। और नेक्स्ट है ये टेंगल हार्ट, और टेंगल हार्ट भी एक प्रकार का सेकुलेंट है फ्रेंड। तो ये प्लांट भी जहाँ समर में और विंटर में बहुत अच्छा ग्रो करता है, वहीं जो है ये प्लांट रेन में जो है ये गलने का इसका डर रहता है। तो ध्यान रखिए, सबसे पहले तो पॉट्स के ड्रेनेज होल चेक करते रहें। मैंने, अगर आपने नहीं देखा है मेरा पिछला वीडियो, तो मैंने वीडियो शेयर किया है कि किस प्रकार आप रेन में अपने प्लांट्स को या अपने गार्डन में कौन-कौन से महत्वपूर्ण वर्क करें जिससे कि आपके प्लांट्स हमेशा हेल्दी रहें और आपके गार्डन में झूमते रहें। तो ज़रूर से देख लीजिएगा और मैं वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो ज़रूर से चेक कर लीजिएगा कि वो कौन सा वीडियो और कौन-कौन से महत्वपूर्ण टिप्स आपको। इसी के साथ जरेनियम, जो हाइब्रिड जरेनियम होता है फ्रेंड, ये भी जो है बारिश में ख़राब हो जाता है। देसी वाला तो आराम से चल जाता है, देसी तो लगभग मतलब ऐसे तो देसी को भी थोड़ा सा ख़तरा रहता ही है ज़्यादा रेन से, बट फिर भी वो सर्वाइव कर जाता है। लेकिन जो ये हाइब्रिड वाला होता है, ये जहाँ रेन का इस पर पानी पड़ने लगता है वहाँ पता ही नहीं चलता है कि इसकी लीव्स कब ख़त्म हो गई और इसके स्टेम में कब पानी भर गया और ये जो है खड़े खड़े ये प्लांट ख़त्म हो जाता है। तो ज़रूर से आप अपने देसी जेरेनियम सॉरी हाइब्रिड जेरेनियम का ध्यान रखें और अपने प्लांट को रखें स्वस्थ। और नेक्स्ट ईयर विंटर्स और समर में आप अपने जेरेनियम से पाएँ खूब सारी फ्लावरिंग। तो ये थे, ये देखिए, ये मेरे दो हाइब्रिड जेरेनियम है, ऑरेंज और ये मेरा पिंक कलर। तो इन दोनों को अब मैं रख लूँगी थोड़ा सा ऐसी जगह जहाँ पर बारिश का पानी इन पर ना पड़े डायरेक्टली, और बहुत बढ़िया से फिर ये ग्रो हो जाएंगे और लंबे समय तक मेरे साथ चल पाएंगे। तो इस तरीके नेक्स्ट है लक्ष्मी कमल, और ये लक्ष्मी कमल देखिए मेरा, ये एचिवेरिया फैमिली का एक प्लांट है फ्रेंड। और इसमें भी क्या होता है कि इसको भी अगर आप बहुत ज़्यादा रेन वाले रेन में रखोगे तो इसकी भी जो लीव्स हैं वो धीरे धीरे ख़राब होने लगेगी। इस तरीके से इसकी लीव्स भी गलने लगेंगी और वो प्लांट भी कब ख़त्म हो जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा। तो ज़रूर से केयर करें अपने इन सारे प्लांट्स की और इनको रखें ऐसी ही जगह पे जहाँ पर बारिश का पानी कम से कम आए। तो होप सो आपने वीडियो को एंजॉय किया होगा, आपने समझा होगा कि कौन-कौन से प्लांट आपको बारिश के पानी में नहीं रखना है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अगर वीडियो बहुत अच्छे लगे तो वीडियो को आगे तक भी ज़रूर शेयर करें। Thank you, bye, happy gardening और गार्डनिंग करते रहें और इन्जॉय करते रहें।